आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमसे पूछा गया है कि दिए गए ऑप्शंस में से किस फैमिली में हमें racemose head यानी Capitulum मिलेगा, bicarpillary syncarpous ovary मिलेगी और basal placentation मिलेगी। तो अपने ऑप्शन पहले देख लेते हैं। मैलवेसी हमें दिया हुआ है। मैलवेसी हमारे फ्लावरिंग प्लांट्स की ऐसी फैमिली है जिसको कॉमनली हम मेलो फैमिली के नाम से जानते हैं और इसमें कुछ इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट प्लांट्स प्रेजेंट होते हैं, जिसमें से सबसे पहले हो जाता है हमारा कॉटन, इसके अलावा लेडी फिंगर यानी ओकरा, और जो कोको का ट्री होता है वो भी इसी फैमिली में आ जाता है। फिर हमें दी है कॉम्पोजिटी। कॉम्पोजिटी जो टर्म है ये हम अपनी एस्टरेसी फैमिली के लिए यूज़ करते हैं। ये फ्लावरिंग प्लांट्स की सबसे बड़ी, सबसे डाइवर्सिफाइड फैमिलीज में से एक है और इसमें कई सारे ऑर्नामेंटल और इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट प्लांट्स होते हैं, जिसका एग्जाम्पल है हमारे पास डेजी और सनफ्लावर जैसे प्लांट, और इसीलिए इसको हम सनफ्लावर फैमिली या डेजी फैमिली भी बुला देते हैं। लिलिएसी फैमिली जो हमें दिया है ये मोनोकॉटिलेडनस फ्लावरिंग प्लांट्स को रिप्रेजेंट करने वाली फैमिली है, इसको हम लिली फैमिली भी कहते हैं। इसमें कई सारे ऑर्नामेंटल प्लांट्स होते हैं जैसे ट्यूलिप और ग्लोरियोसा, और इसके अलावा अनियन, गार्लिक, एस्पेरेगस जैसे एडिबल पार्ट्स वाले प्लांट भी इसमें होते हैं। सोलनेसी फैमिली वेल नोन है, पटेटो फैमिली के नाम से इसको जाना जाता है क्योंकि पटेटो का जो प्लांट है इसी फैमिली में बिलोंग करता है। और इसके अलावा भी कई इंपॉर्टेंट क्रॉप्स इसमें आ जाती हैं जैसे tomato, brinjal, capsicum, chilli, tobacco, ये सब हमारी पटेटो फैमिली के ही मेंबर हैं। तो अगर हम क्वेश्चन को देखें, सबसे पहले हमें दिया है racemose head. यहाँ पर हम इनफ्लोरेसेंस की बात कर रहे हैं। हमें पता है कि शूट की मॉडिफिकेशन से यानी स्टेम की मॉडिफिकेशन से फ्लावर बनता है, शूट एपिकल फ्लोरल मेरिस्टेम में बदल जाती है, और इनफ्लोरेसेंस से हमारा यही मतलब होता है कि फ्लावर की जो एक्सेस है, फ्लोरल एक्सेस के ऊपर फ्लावर्स किस तरीके से अरेंज्ड है। तो जो racemose है ये एक तरह की इनफ्लोरेसेंस ही होती है। इस तरह की इनफ्लोरेसेंस में हम क्या देखते हैं कि जो एक्सेस है, मेन फ्लावर की एक्सेस है, वो फ्लावर में टर्मिनेट नहीं होती है, यानी उसकी ग्रोथ कंटिन्यूअस रहती है। ऐसा नहीं है कि उसकी टिप पे या एपेक पे एक फ्लावर उग जाए और वहाँ पर उसकी ग्रोथ सीज हो जाए। फ्लावर्स लेटरल होते हैं और ग्रोथ इसकी कंटिन्यूअसली चलती रहती है इस एक्सिस की। तो इसी racemose टाइप की इन्फ्लोरेसेंस में हमें racemose head या Capitulum नाम का एक फ्लावर मिलता है। इस तरह के फ्लावर में क्या कैरेक्टरिस्टिक होते हैं? सबसे पहले तो जो मेन एक्सिस है वो सप्रेस्ड होती है, या हम कह सकते हैं कि कॉम्पैक्ट होती है, और जैसा कि हमें पता है फ्लावर के सारे पार्ट्स थैलेमस के ऊपर प्रेजेंट होते हैं, तो इस केस में जो थैलम है या रिसेप्टिकल है उसका सरफेस फ्लैट हो जाता है, और इस फ्लैट थैलेमस के ऊपर हमें क्राउड में यानी बहुत सारे इकट्ठे फ्लावर्स मिलते हैं जिनको हम फ्लोरेट्स कह सकते हैं।
ये सेसाइल टाइप के फ्लावर होते हैं, स्टॉक इनमें नहीं होता, और इस तरह की सेसाइल फ्लोरेट्स Capitulum या जो racemose head है, इस तरह की इन्फ्लोरेसेंस के केस में हमें फ्लैट रिसेप्टिकल के ऊपर क्राउडेड मिलते हैं। फिर bicarpillary syncarpous ovary से हमारा क्या मतलब है? इस तरह का गाइनोशियम जिसमें दो कार्पल्स प्रेजेंट है, जैसे हमें पता लग रहा है इस टर्म से ही, और ये दोनों कार्पल्स आपस में जुड़े हुए हैं या फ्यूज हैं। फिर बेसल प्लेसेंटेशन से क्या समझेंगे कि ओवरी में ओव्यूल्स किस तरह से अरेंज्ड हैं, इसको हम प्लेसेंटेशन बोलते हैं। और बेसल प्लेसेंटेशन में देखते हैं कि जो ओवरी है उसके बेस में नीचे की तरफ प्लेसेंटा प्रेजेंट है और इस प्लेसेंटा में एक सिंगल ओव्यूल हमें मिलेगा। तो अगर हम एग्जाम्पल देखें इसका, तो racemose टाइप की जो इन्फ्लोरेसेंस है, Capitulum head, इसके फ्लावर हमें कौन से मिलते हैं? सनफ्लावर इसका कॉमन एग्जाम्पल है। सनफ्लावर में हमें इस तरह का फ्लावर मिलता है जिसमें सेसाइल फ्लोरेट्स फ्लैट रिसेप्टिकल पर क्राउडेड होते हैं। फिर उसके गाइनोशियम को देखें, अगेन bicarpillary syncarpous ovary, ये भी सनफ्लावर के लिए करेक्ट है। और बेसल placentation, basal placentation के अगर हम एग्जैक्ट हैं तो हमारे पास एक सीरियल्स हो जाए, वीट, राइस, इस सब की जो सीड होगी या फ्रूट होगा उसमें हम बेसल प्लेसेंटेशन देखेंगे, या सनफ्लावर और मैरीगोल्ड जैसे फ्लावर में देखेंगे। तो यहाँ पर ये जो सारे हैं, Capitulum inflorescence, bicarpillary syncarpous ovary और बेसल placentation, हमारे सनफ्लावर का जो फ्रूट है या फ्लावर है उसके ऊपर फिट बैठ रहे हैं। और सनफ्लावर हमारा किस में बिलोंग करता है? कॉम्पोजिटी फैमिली में, इसी को हम सनफ्लावर फैमिली भी बोलते हैं, एस्टेरेसी भी बोलते हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा कि कौन सी फैमिली में हमें Capitulum, bicarpillary syncarpous ovary और बेसल placentation मिलेंगे। ऑप्शन बी सही कर देंगे, कॉम्पोजिटी, जिसको हम सनफ्लावर फैमिली या एस्टेरेसी भी कह सकते हैं, क्योंकि सनफ्लावर के लिए ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स करेक्ट हैं।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।